Hello guys, current affairs funda में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अभिषेक शर्मा और आज के इस वीडियो सेशन में हम 27 जुलाई तक के सभी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स कवर करने वाले हैं। हमेशा की तरह आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, आज भी आपको काफ़ी कुछ जानने के लिए मिलेगा। साथ ही गाइस, इस सेशन को शुरू करने से पहले आप सभी को बताना चाहूँगा, यदि आप हमारी daily current affairs PDF, weekly PDF और मंथली PDF चाहते हैं तो इस वीडियो के फर्स्ट कमेंट में या फिर डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करके पा सकते हैं। साथ ही आप गूगल प्ले स्टोर से करंट अफेयर्स फंडा ऐप को भी इंस्टॉल कर सकते हैं, क्योंकि जो भी हमारा PDF मटेरियल है जिसमें आपको करंट अफेयर्स के साथ साथ स्टैटिक जीके भी प्रोवाइड कराते हैं, ये सभी मटेरियल आपको हमारी करंट अफेयर्स फंडा ऐप पर ही उपलब्ध हो पाएगा। हमारे PDF और संबंधित आपका कोई भी डाउट है, कुछ भी आप पूछना चाहते हैं तो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। तो चलिए फिर करते हैं शुरुआत इस वीडियो सेशन की। Who has been appointed as the new Prime Minister of Kuwait? Kuwait के नए प्रधानमंत्री के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन डी है, शेख अहमद नवाफ अल अहमद अल शबा। जानेगा शेख अहमद नवाफ अल अहमद अल शबा, ये कुवैत के न्यू प्राइम मिनिस्टर अपॉइंट किए गए हैं और ये शेख सबा अल खालिद को सक्सीड करेंगे, जिन्होंने अप्रैल 2022 में अपने पद से इस्तीफा दे दिया था। आपको कुवैत के बारे में जानना चाहिए कि कैपिटल कुवैत सिटी है और करेंसी कुवैती दिनार है। विच बैंक और agency has appointed Indermit Gill as its chief economist? किस बैंक या एजेंसी ने इंदरमीत गिल को अपना मुख्य अर्थशास्त्री नियुक्त किया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और सही आंसर ऑप्शन सी रहेगा, वर्ल्ड बैंक। जानेगा वर्ल्ड बैंक ने भारतीय इंदरमीत गिल को अपना चीफ इकोनॉमिस्ट और senior vice president for development economies नियुक्त किया, इकोनॉमिक्स नियुक्त किया है। अब देखिए जो मिस्टर गिल हैं ये अमेरिकन इकोनॉमिस्ट कार्मेन रेनहार्ट, इनको सक्सीड करेंगे। तो इससे पहले ये थी जो चीफ इकोनॉमिस्ट थी वो ये थी वर्ल्ड बैंक की, अब इनको रिप्लेस कर रहे हैं इंदरमीत गिल। और जो इंदरमीत गिल हैं इनका कार्यकाल 1 सितंबर 2022 से शुरू होगा। आपको जानना चाहिए फिलहाल ये vice president for equitable growth finance and institutions हैं। अच्छा, ये दूसरे इंडियन हैं जो कि वर्ल्ड बैंक में चीफ इकोनॉमिस्ट के पद पर कार्यरत रहेंगे। इनसे पहले कौशिक बासु 2012 से 2016 तक इस पोजीशन पर रह चुके हैं। बाकी अगर हम इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड की बात करें जो कि वर्ल्ड बैंक की तरह की ही एक एंटिटी है, तो यहाँ पर रघुराम राजन और गीता गोपीनाथ के बारे में तो आप जानते ही हैं, ये भी वे भारतीय हैं जो चीफ इकोनॉमिस्ट इस एजेंसी में रह चुके हैं, इस बैंक में रह चुके हैं।
What is the name of the second module launched by China to its permanent space station? Options आपके सामने हैं। क्वेश्चन पढ़ देते हैं पहले। चीन द्वारा अपने स्थायी अंतरिक्ष स्टेशन के लिए लॉन्च किए गए दूसरे मॉड्यूल का नाम क्या है? ऑप्शंस आपके सामने हैं और सही आंसर ऑप्शन बी है वेंटियन। देखिए, चाइना ने अपना सेकंड स्पेस मॉड्यूल लॉन्च कर दिया है अपने परमानेंट स्पेस स्टेशन के लिए और ये 23 टन का है वेंटियन, यानी कि क्वेस्ट फॉर द हेवंस। एक लेबोरेटरी मॉड्यूल है जिसको लॉन्ग मार्च 5B रॉकेट से लॉन्च किया गया है। किस जगह से? Wenchang space launch centre, southern island of Hainan. आपको जानना चाहिए कि जो ये मॉड्यूल लॉन्च किया गया है, अब इसके जरिए जो एस्ट्रोनॉट्स हैं वो अपने साइंटिफिक एक्सपेरिमेंट्स कर सकते हैं। अच्छा, इनका फर्स्ट स्पेस मॉड्यूल क्या रहा? ये तो सेकंड है, और जो इससे पहले इन्होंने भेजा था अप्रैल 2021 में, उसका नाम तियानहे था। और जो थर्ड मॉड्यूल है इसका नाम है मेंगटियान। ये इस साल अक्टूबर में एक्सपेक्टेड है कि लॉन्च कर दिया जाएगा। बाकी आप जानते हैं कि चाइना अपना स्पेस स्टेशन बना रहा है और ये लो अर्थ ऑर्बिट में, यानी कि 340 से 350 किलोमीटर की जो हाइट होती है अर्थ से, वहाँ पर बना रहा है। इसका नाम है Tiangong space station. Who has taken over as the BCCI's ethics officer and ombudsman? BCCI के नैतिकता अधिकारी और लोकपाल के रूप में किसने पदभार संभाला है? सही आंसर ऑप्शन बी है विनीत सारन। देखिए, फॉर्मर सुप्रीम कोर्ट जज हैं विनीत सारन और ये बीसीसीआई के एथिक्स ऑफिसर एंड ऑम्बुड्समैन नियुक्त किए गए हैं और ये जस्टिस रिटायर्ड डी के जैन को सक्सीड कर रहे हैं। Honasa Consumer has acquired Doctor Sheth's, a premium skin care brand. SCPL is a parent company of which among the following? Honasa Consumer ने premier skin care brand Doctor Sheth's का अधिग्रहण किया है। आपको बताना है जो ये SCPL है ये निम्नलिखित में से किसकी एक पेरेंट कंपनी है, मूल कंपनी है। ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन डी रहेगा मामा अर्थ। तो क्या आप ये फैक्ट जानते थे? देखिए, मामा अर्थ और दी डर्मा कंपनी जो है, इनकी जो पेरेंट कंपनी है वो होनासा कंज्यूमर है, SCPL है। तो इसने dermatologist formulated premium skin care brand Doctor Sheth's इसको एक्वायर कर लिया है और 28 करोड़ रुपए की ये डील रही है। और आपको जानना चाहिए जो ये होनासा कंज्यूमर है ये 2022 की फर्स्ट यूनिकॉर्न रही है और इसने 52 मिलियन यूएस डॉलर रेस किए थे इस साल की शुरुआत में। और फरवरी के महीने में इसने मुंबई बेस्ड बी ब्लंट इसको भी एक्वायर किया है और इसके को फाउंडर एंड सीईओ है वरुण आलक।
Who has become the first Indian athlete to make it to the triple jump finals of the 2022 World Athletics Championships? कौन 2022 विश्व एथलेटिक्स चैंपियनशिप के ट्रिपल जंप फाइनल में जगह बनाने वाले पहले भारतीय एथलीट बन गए हैं? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन ए रहेगा एल्डोस पॉल। देखिए, आप सभी जानते हैं कि वर्ल्ड चैंपियनशिप हुई है हाल ही में एथलेटिक्स की, और इसमें जो एल्डोस पॉल हैं ये पहले भारतीय एथलीट बने जिन्होंने ट्रिपल जंप के फाइनल में अपनी जगह बनाई। हालांकि जो फाइनल हुआ उसमें कुछ खास परफॉर्म नहीं कर पाए, नौवें पोजीशन पर रहे, नाइन्थ पोजीशन पर ये रहे हैं। बाकी ट्रिपल जंप में इंडिया के प्रवीण चित्रवाल और अब्दुल्ला अबू बकर ये फाइनल में जगह बनाने में नाकाम रहे। और आपको ये भी जानना चाहिए, नीरज चोपड़ा तो आप सभी जानते हैं, मेंस जेवलिन थ्रो फाइनल में इन्होंने सिल्वर मेडल जीता है। इनके अलावा भारत के रोहित यादव ने भी फाइनल में पार्टिसिपेट किया था जेवलिन थ्रो में। तो पूछ लें अगर रोहित यादव किससे संबंधित है, या फिर ऐसा पूछ लें नीरज चोपड़ा के अलावा और किस भारतीय ने जेवलिन थ्रो के फाइनल में अपनी जगह बनाई थी, तो आंसर होगा रोहित यादव। हालांकि ये दसवें पोजीशन पर रहे। As per the RBI's article Headwinds of COVID-19 and India's inward remittances, the share of remittances from the Gulf Cooperation Council region to India has declined what percent in 2020-21? RBI के article headwinds of to COVID-19 and India's inward remittance के अनुसार खाड़ी सहयोग परिषद यानी कि जीसीसी क्षेत्र से भारत में प्रेषण की हिस्सेदारी में 2020-21 में कितने प्रतिशत की गिरावट आई है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन सी है 30%। यानी कि ये पूछना है कि 2020-21 में जो रेमिटेंस आता है गल्फ कोऑपरेशन काउंसिल वाला जो रीजन है इन कंट्रीज से, उसमें कितने प्रतिशत की गिरावट देखी गई है, ये पूछा जा रहा है। पहली बात तो ये है, आपको जानना चाहिए कि headwinds of COVID nineteen and India's inward remittances ये आर्टिकल किसके द्वारा पब्लिश किया गया है? रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा। तो इन्होंने ये बताया है कि जहां 2016-17 में जो गल्फ कोऑपरेशन काउंसिल वाला जो रीजन रहता था, यहाँ से 50%, मतलब टोटल का 50% रेमिटेंस इस रीजन से आता था, लेकिन अब 2020-21 की बात करें तो ये थोड़ा कम हो गया है और 30% ही अब ये बचा है, यानी कि अब केवल 30% रेमिटेंस इस रीजन से आ रहा है। बाकी इन्होंने बताया कि जो डेवलप्ड कंट्रीज़ हैं जैसे यूएस, यूके, सिंगापुर, ये डेवलप्ड इकोनॉमीज़ हैं, तो यहाँ से जो रेमिटेंस आया है 2020-21 में, इसमें बढ़ोतरी देखने के लिए मिली है। तो टोटल रेमिटेंस का 36% इन कंट्रीज से ही आया है। और 2020-21 में अगर हम भारत में टॉप सोर्स रेमिटेंस कंट्री रही तो ये यूनाइटेड स्टेट्स रही है। सबसे ज़्यादा यूनाइटेड स्टेट्स से आया है और इसने यूएई को पीछे छोड़ दिया है। तो लगभग टोटल का 23% रेमिटेंस यूएसए से आया है।
बाकी आपको जानना चाहिए कि टॉप रेसिपेंट स्टेट कौन सा रहा जहाँ पर सबसे ज़्यादा रेमिटेंस आया, वो है महाराष्ट्र। तो इसने केरल को पीछे छोड़ दिया है। बाकी इसमें रिपोर्ट में भी बताया गया है कि उत्तर प्रदेश, बिहार, उड़ीसा और वेस्ट बंगाल से गल्फ कंट्रीज़ में माइग्रेशन काफ़ी हुआ है, काफ़ी देखने के लिए मिला है। और भारत ये सबसे ज़्यादा रेमिटेंस प्राप्त करती है पूरे, पूरे ग्लोबल में, टॉप रेसिपेंट कंट्री है ये। तो पूरे ग्लोबल का 12% रेमिटेंस भारत में आता है। लेकिन 2020 में 0.2% का डिक्लाइन देखने के लिए मिला, वहीं 2021 में 8% की ग्रोथ देखने के लिए मिली है भारत के रेमिटेंस में। आई होप आप इस चीज़ को समझ गए होंगे। The centre has formed a committee on minimum support price. Who will head this? केंद्र ने न्यूनतम समर्थन मूल्य पर एक समिति का गठन किया है, इसका नेतृत्व कौन करेंगे? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन डी है, संजय अग्रवाल। जानिएगा, सेंटर ने एक committee on minimum support price यानी कि एमएसपी को फॉर्म किया है और इसकी चेयरमैनशिप करेंगे फॉर्मर एग्रीकल्चर सेक्रेटरी संजय अग्रवाल। इनके अलावा जो नीति आयोग के एग्रीकल्चर रिलेटेड मेंबर हैं रमेश चंद, ये भी इसमें शामिल रहेंगे और सी एस सी एस सी शेखर ये भी है, सुखपाल सिंह हैं और नवीन पी सिंह इसमें शामिल रहेंगे। वहीं पर जो इफ्को के चेयरमैन हैं दिलीप संघानी, ये भी इसमें शामिल रहेंगे, विनोद आनंद भी इसमें शामिल रहेंगे। बाकी जो फार्मर्स हैं उनकी यूनियन से भी यहाँ पर रिप्रेजेंटेटिव रहेंगे। Which bank has approved 875 million US dollar for water, sanitation, ecotourism and transport in Brazil, China and India? किस बैंक ने ब्राज़ील, चीन और भारत में पानी, स्वच्छता, पारिस्थितिक पर्यटन और परिवहन के लिए 875 मिलियन अमेरिकी डॉलर की मंजूरी दी है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन बी है, न्यू डेवलपमेंट बैंक। जानेगा, न्यू डेवलपमेंट बैंक ने पांच नए प्रोजेक्ट अप्रूव किए हैं जिनकी जो कुल लागत है ये 875 मिलियन यूएस डॉलर की है। किस क्षेत्र में ये इन्वेस्टमेंट किया जाएगा? Water, sanitation, eco tourism and transport. किन देशों के लिए दिया जा रहा है ये पैसा? Brazil, China and India. अगर हम स्पेसिफिकली भारत की बात करें तो यहाँ पर Meghalaya eco tourism infrastructure development project के लिए 79 मिलियन यूएस डॉलर देगा एनडीबी और जो लैम्फिल वाटर बॉडी रेजुनेशन प्रोजेक्ट है इम्फाल मणिपुर में, इम्फाल मणिपुर बॉर्डर पर, तो इसके लिए 70 मिलियन यूएस डॉलर प्रोवाइड कराएगा। बाकी अगर हम बात करते हैं न्यू डेवलपमेंट बैंक की, तो देखिए जो सिक्स ब्रिक्स समिट हुई थी फोर्टालेजा में 2014 में, यहाँ पर जो ब्रिक्स कंट्री के जो लीडर रहे, इन्होंने एक एग्रीमेंट साइन किया था कि न्यू डेवलपमेंट बैंक हमें इस्टेब्लिश करना चाहिए। तो साल 2015 में फिर न्यू डेवलपमेंट बैंक को इस्टेब्लिश किया गया ब्रिक्स कंट्रीज़ के द्वारा, Brazil, Russia, India, China and South Africa के द्वारा। और ये पूरी तरह से लागू कब हुआ, कब ये बैंक कब से पूरी तरह से लागू हुआ? 27 फरवरी 2016 से। इसका हेडक्वार्टर शंघाई चाइना में है। बात हम कर रहे हैं न्यू डेवलपमेंट बैंक की। और इसमें अगर हम मेंबरशिप की बात करें तो देखिए ब्रिक्स कंट्रीज़ तो हैं ही, ब्राज़ील, रशिया, इंडिया, चाइना, ये सभी हैं। साउथ अफ्रीका और बांग्लादेश भी है, 2021 से ज्वाइन कर चुका है। यूनाइटेड अरब अमीरात भी है, 2021 से ज्वाइन कर चुका है। इजिप्ट और उरुग्वे ये भी प्रोस्पेक्टिव मेंबर है, यानी कि जल्दी ये इसके मेंबर बन जाएंगे न्यू डेवलपमेंट बैंक के। American brokerage firm Morgan Stanley reduced its forecast for India's GDP growth estimate to what percent for fiscal year 23? अमेरिकी ब्रोकरेज फर्म मॉर्गन स्टैनली ने वित्त वर्ष तेईस के लिए भारत के सकल घरेलू उत्पाद की वृद्धि के अनुमान को घटाकर कितने प्रतिशत कर दिया? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन डी है 7.2%। जानिएगा, अमेरिकन ब्रोकरेज फर्म है, आप सभी जानते हैं मॉर्गन स्टैनली। तो इसने भारत की जो जीडीपी ग्रोथ फोरकास्ट है फिस्कल ईयर 23 के लिए, इसको 0.4% से जो है कम कर दिया है, रिड्यूस कर दिया है और अब हो गया है 7.2%। आपको जानना चाहिए इन्होंने फिस्कल ईयर 24 के लिए भी फोरकास्ट किया है, कहा है कि 6.4% भारत की जो जीडीपी ग्रोथ है वो रहने वाली है। बाकी आप जानते हैं आरबीआई ने भी जो करंट फिस्कल ईयर है हमारा, उसके लिए 7.2% जीडीपी ग्रोथ बताई है। मॉर्गन स्टैनले की बात करें तो सीईओ जेम्स पी गॉर्मैन है और हेडक्वार्टर्स न्यूयॉर्क यूनाइटेड स्टेट्स में है। Asian Youth and Junior Weightlifting Championships where Indian lifter Harshada Garud won the women's 45 kg gold held in which country? एशियाई युवा और जूनियर भारोत्तोलन चैंपियनशिप जहां भारतीय भारोत्तोलक हर्षदा गरुड़ ने महिलाओं की 45 केजी श्रेणी में स्वर्ण पदक जीता, ये किस देश में आयोजित किया गया? ऑप्शंस आपके सामने है। सही आंसर ऑप्शन सी है उज्बेकिस्तान। तो जानिएगा, आप सभी जानते हैं ये हाल ही में कई जो एग्ज़ाम हुए हैं, हाल ही में एक दो एग्ज़ाम में पूछा गया है हर्षदा हर्षदा गरुड़ किससे संबंधित हैं, तो याद रखिएगा ये वेट लिफ्टर हैं। कई बार पूछे जा चुका है ये हाल ही के जो एग्ज़ाम हुए उनमें। तो इन्होंने वीमेंस की 45 केजी कैटेगरी में Asian youth and junior weight lifting championship में गोल्ड मेडल जीता है। ये चैंपियनशिप ताशकंद उज्बेकिस्तान में हुई है। तो इन्होंने one forty, one fifty seven K G total weight lift किया है। इनके अलावा सौम्य दलवी, इन्होंने ब्रॉन्ज मेडल जीता है 45 केजी कैटेगरी में। और इनके अलावा अगर हम मेंस के 49 केजी इवेंट की बात करें तो एल धनुष, इन्होंने ब्रॉन्ज मेडल जीता है।
Which state launched Swanirbhar Nari scheme to empower indigenous weavers? बुनकरों को सशक्त बनाने के लिए किस राज्य ने स्वनिर्भर नारी योजना शुरू की? सही आंसर ऑप्शन ए है आसाम। जानेगा आसाम के चीफ मिनिस्टर हिमंत बिस्वा शर्मा, इन्होंने स्वनिर्भर नारी इस स्कीम को लॉन्च किया है आसाम के गुवाहाटी में। तो जो भी इंडिजिनस वीवर्स हैं, यहाँ की जो लोकल वीवर्स हैं, जो बुनकर्स हैं, उनके एम्पावरमेंट के लिए। तो इसके तहत जो राज्य सरकार है वो जो ये वीवर्स हैं, जो यहाँ के बुनकर्स हैं, उनसे हैंडलूम आइटम्स, हाथ से बने हुए जो आइटम्स होते हैं, उनको खरीदेगा कि एक वेब पोर्टल के थ्रू। आसाम की बात करें, कैपिटल दिसपुर है, गवर्नर जगदीश मुखी हैं, चीफ मिनिस्टर जैसा कि आपको बताया गया हिमंत बिस्वा शर्मा है। The Reserve Bank of India has hiked the minimum capital adequacy ratio for urban cooperative banks with deposits above rupees 100 crore to what percent? भारतीय रिजर्व बैंक ने 100 करोड़ रुपए से अधिक जमा वाले सहकारी, शहरी सहकारी बैंकों के लिए न्यूनतम पूंजी पर्याप्तता अनुपात को बढ़ाकर कितने प्रतिशत कर दिया है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन सी रहेगा 12%। जानेगा रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने अर्बन कोऑपरेटिव बैंक्स जिनका डिपॉजिट 100 करोड़ से ज़्यादा का है उनके लिए मिनिमम कैपिटल एडिक्वेसी रेशो यानी कि CAR को 12% कर दिया है। पहले ये 9% था। और ये जो बढ़ोतरी की गई है ये एन एस विश्वनाथन कमेटी की रिकमेंडेशन के बाद की गई है। तो ये जो कमेटी है फरवरी 2021 में गठित की गई थी। आपको जानना चाहिए टीयर 1 बैंक्स के लिए रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने वही मिनिमम जो कैपिटल एडिक्वेसी रेशो है 9% इसको मेंटेन रखा है, यानी कि ऐसे बैंक जिनका 100 करोड़ रुपए तक का डिपॉजिट है। अगर हम कैपिटल एडिक्वेसी रेशो का बात की बात करें तो it is the ratio of banks capital to its risk. इसको capital to risk weighted assets ratio भी कहते हैं। देखिए जानिएगा थोड़ा सा, मैं आपको काफ़ी सिंपल लैंग्वेज में बताने की कोशिश करूंगा अगर आपको समझ में आए। देखिए बैंक होता है, अब ये क्या है रिस्क वेटेड एसेट, ये क्या होते हैं रिस्क वेटेड एसेट? देखिए बैंक लोन देता है। अब कुछ लोन ऐसे होते हैं जो कि हाँ गारंटीड रहते हैं कि हाँ ये वापस आ जाएगा, ये जो हमने पैसा दे रहे हैं ये वापस आ जाएगा, इस पर ब्याज भी हमको ठीक ठाक मिल जाएगा जितना चल रहा है, जितनी दर है। लेकिन कुछ लोन्स ऐसे होते हैं जिनमें रिस्क रहता है, जैसे इंडिविजुअल को दिया तो उसमें रिस्क रहता है। अब अगर बैंक किसी, अगर बैंक सरकार को लोन दे रही है, इसका मतलब वो सिक्योर है, ठीक है, उसमें रिस्क नहीं है। अगर इंडिविजुअल को दे रही है तो हो सकता है 80% रिस्क हो, 90% रिस्क हो, तो उसको बोलते हैं रिस्क वेटेड एसेट्स। अब ये कैपिटल एडिक्वेसी रेशो क्या है, यानी कि बैंक के पास इतना कैपिटल तो होना ही चाहिए कि वो ऐसी स्थिति में ना आ जाए, मतलब अगर उसके जो उसने लोन्स दिए हुए हैं उसकी रिकवरी नहीं कर पा रहा है तो ऐसी स्थिति ना आ जाए कि बैंक इंसॉल्वेंट हो जाए।
तो इतना कैपिटल उसके पास होना चाहिए। तो इसको एक रेशो में जो कैपिटल है और जो रिस्क वाले उसने लोन दिए हैं तो इनका एक रेशो बनाया गया है। मान लीजिए बैंक के पास सौ रुपये की कैपिटल है और इस इसने जो लोन्स दिए हुए हैं जो कि रिस्की लोन है वो पचास रुपये के लोन हैं, अलग अलग दिए हैं, किसी को दस का किसी को बीस का, ठीक है। तो इस तरह से जो रिस्क वाले लोन है वो पचास रुपये की उनकी कीमत है और टोटल कैपिटल अभी सौ रुपये है किसी बैंक की। तो अगर हम कैपिटल एडिक्वेसी रेशो की बात करें तो सौ अपॉन अगर हम मतलब सौ बटे पचास करें, ठीक है, तो आप देखेंगे कि कितना हुआ, दो प्रतिशत निकल गया। तो एडिक्वेसी रेशो कितना आया, दो प्रतिशत। अब मान लीजिए कैपिटल सौ सौ है और बैंक को कहा गया कि आप जो है ना अपना ये जो रिस्क वाले जो आप लोन दे रहे हैं इनको थोड़ा कम कीजिए। अब जहाँ उसने पचास रुपये के वो रिस्क वाले लोन दे रखे थे उनको घटाकर उसने पच्चीस कर दिया, ठीक है। अब पच्चीस रुपये के लोन उसके थोड़े रिस्की वाले हैं, तो अब सौ अपॉन पच्चीस हो गया, ठीक है, तो सौ बटे पच्चीस हो गया, तो पच्चीस चौका सौ, तो चार प्रतिशत, यानी कि अब कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो कितना है, चार, और पहले कितना था, दो प्रतिशत। तो इसका मतलब क्या हुआ, रिस्क कम किया तो कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो क्या हुआ आपका, बढ़ा है। इसका मतलब किसी बैंक के लिए कैपिटल एडिक्वेसी रेशियो अगर ज़्यादा है इसका मतलब वो अच्छी बात है उसके लिए। बाकी आपको जानना चाहिए बेसल थ्री नॉर्म्स में ये कहा गया है कि capital to risk weighted assets ये एट पर, एट परसेंट होना चाहिए और आरबीआई नॉर्म्स के अनुसार जो इंडियन शेड्यूल्ड कमर्शियल बैंक्स हैं उनके लिए ये जो रेशो है नाइन परसेंट और इंडियन पब्लिक सेक्टर बैंक्स के लिए ट्वेल्व परसेंट है। Which of the following has released a report on digital banks, proposes a licensing and regulatory regime for India? निम्नलिखित में से किसने डिजिटल बैंक पर रिपोर्ट जारी की, भारत के लिए एक लाइसेंसिंग एंड नियामकीय व्यवस्था का प्रस्ताव भी दिया है। ऑप्शंस आपके सामने हैं, सही आंसर ऑप्शन यहाँ पर ऑप्शन बी है, नीति आयोग। ये गलती से आरबीआई लिखा गया है, माफ़ी चाहूँगा, आंसर इसका बी है, नीति आयोग। देखिए नीति आयोग की एक रिपोर्ट ये बताती है कि जो डिजिटल बैंक्स हैं उनकी लाइसेंसिंग और उनका जो रेगुलेटरी रेजीम है उसके लिए क्या रोड मैप होना चाहिए। ये जो रिपोर्ट है ये नीति आयोग के वाइस चेयरमैन सुमन बेरी और जो सीईओ हैं परमेश्वरन अय्यर, साथ ही सीनियर एडवाइज़र अन्ना रॉय, इनके द्वारा रिलीज़ की गई है। तो इसमें कई तरह के स्टेप्स बताए गए हैं लेने चाहिए या फिर इन पर कैलिब्रेटेड अप्रोच होने चाहिए, क्या क्या अप्रोच होना चाहिए। तो issue of a restricted digital bank licence, enlistment of the licence in a regulatory sandbox framework enacted by the Reserve Bank of India, issue of a full scale digital bank license. बाकी इन्होंने ये भी बताया कि जो एमएसएमई सेक्टर है वहाँ पर क्रेडिट देना अभी भी एक बहुत बड़ा पॉलिसी चैलेंज बना हुआ है, उनको उतना क्रेडिट, उस तरह का क्रेडिट नहीं बन, मिल पाता है, जबकि ये जीडीपी में तीस प्रतिशत कंट्रीब्यूट करते हैं जो एमएसएमई है, और मैन्युफैक्चरिंग आउटपुट में पैंतालीस प्रतिशत का कंट्रीब्यूशन करते हैं, वहीं एक्सपोर्ट में चालीस प्रतिशत का कंट्रीब्यूट करते हैं। तो इनको क्रेडिट की जो सुविधा है उसमें जो है अच्छा होना चाहिए, मतलब क्रेडिट की सुविधा इनको अच्छे से मिल जानी चाहिए।
As per the finance minister, Corporate India had as part of its CSR spend what amount towards healthcare activities including COVID-19 related ones during 2020-21? वित्त मंत्री के अनुसार कॉर्पोरेट इंडिया ने अपने सीएसआर के हिस्से के रूप में 2020-21 के दौरान कोविड 19 सहित स्वास्थ्य संबंधी गतिविधियों के लिए कितनी राशि खर्च की? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन सी रहेगा 6,947 करोड़ रुपीस। देखिए, जो हमारी फाइनेंस मिनिस्टर हैं निर्मला सीतारमन, इन्होंने लोकसभा में इन्फॉर्म किया है कि जो हमारे यहाँ कॉरपोरेट सेक्टर है, जो कॉरपोरेट इंडिया है, यानी कि पूरे एक समूह को बोला गया है कॉरपोरेट इंडिया, तो इन्होंने अपने कॉरपोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी के तहत जो हेल्थ केयर एक्टिविटीज़ रही हैं भारत में 2020-21 के दौरान, इसमें छः हज़ार नौ सौ सैंतालीस करोड़ रुपए कंट्रीब्यूट किए हैं। आपको जानना चाहिए कि भारत पहली कंट्री है वर्ल्ड में जिसने सीएसआर को कंपलसरी बनाया है, यानी कि कॉरपोरेट सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी को कंपलसरी बनाया है और ये मैंडेटरी बनाया गया है through the provision under section 135 of the Companies Act 2013। तो इसका मतलब क्या है कॉर्पोरेट सोशल सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी, यानी कि कोई कंपनी है तो पिछले जो तीन उसके फाइनेंशियल ईयर्स गए हैं तो उसमें जितना उसका नेट प्रॉफिट हुआ है उसका कम से कम 2% वो किसी सोशल या फिर इन्वायरमेंटल कंसर्न के लिए जो है कंट्रीब्यूट करेगा, उसकी बेहतरी के लिए कंट्रीब्यूट करेगा, तो इसको बोलते हैं CSR। Name the COP26 president who along with NITI Aayog launched e Amrit, यानी कि accelerated e mobility revolution for India's transportation mobile application. COP26 के अध्यक्ष का नाम बताइए जिनके साथ नीति आयोग ने ई अमृत मोबाइल एप्लीकेशन लॉन्च किया। सही आंसर ऑप्शन सी है आलोक शर्मा। तो देखिए, जो COP26 के प्रेसिडेंट हैं आलोक शर्मा, ये भारत की विजिट पर रहे और इन्होंने नीति आयोग ने इन दोनों ने मिलकर दो दो इनिशिएटिव्स लॉन्च किए हैं। एक तो है ई अमृत यानी कि accelerated e mobility revolution for India's transportation mobile application, electric mobility के लिए अवेयरनेस फैलाने के लिए ये मोबाइल एप्लीकेशन लॉन्च की गई है। दूसरा है report on advanced chemistry cell battery reuse and recycling market in India. तो ये दोनों इनिशिएटिव लॉन्च किए हैं। आपको बता दें जो COP26 के प्रेसिडेंट हैं आलोक शर्मा ये और वाइस चेयरमैन ऑफ नीति आयोग मिस्टर सुमन बेरी और CEO जो हैं इनके द्वारा ये लॉन्च किए गए हैं इनिशिएटिव। बाकी हम बार बार यहाँ पर COP26 देख रहे हैं, तो ये क्या है? तो 2021 में United Nations climate change conference हुई जिसको COP26 बोलते हैं, तो उसी के प्रेसिडेंट हैं ये आलोक शर्मा। ये जो कॉन्फ्रेंस है स्कॉटलैंड यूनाइटेड किंगडम में हुई 31 अक्टूबर से 13 नवंबर 2021 के बीच में। Doctor Ajay Kumar Parida passed away recently, who was he? Doctor Ajay Kumar Parida का हाल ही में निधन हो गया, वह कौन थे? ऑप्शंस आपके सामने हैं। सही आंसर ऑप्शन ए है scientist.
देखिए, noted scientist and director of the Institute of Life Sciences Bhubaneswar, ये भी कई बार पूछा जाता है इंस्टीट्यूट ऑफ लाइफ साइंसेज कहाँ पर है, ये भुवनेश्वर उड़ीसा में है। तो इसके डायरेक्टर रहे डॉक्टर अजय कुमार परिदा, इनका हाल ही में निधन हो गया अट्ठावन वर्ष की आयु में। इसी तरह का ऑबिचुरी से संबंधित एक और न्यूज़ है, वो भी मैंने यहीं पर क्लब कर दिया है। तो देखिए, जाने माने Indian Asian modern and contemporary painter यानी कि आर्टिस्ट अच्युतन कुदालूर, इनका भी हाल ही में सतहत्तर वर्ष की आयु में निधन हो गया है। Which company launched Viva Engage app? किस कंपनी ने वीवा इंगेज ऐप लॉन्च किया? सही आंसर ऑप्शन डी है माइक्रोसॉफ्ट। तो देखिए, टेक जायंट माइक्रोसॉफ्ट ने वीवा इंगेज ऐप अनाउंस की है और ये ऐप जो है अपने एम्प्लॉयज़ के लिए इन्होंने लॉन्च की है। बाकी माइक्रोसॉफ्ट की बात करें तो chairman and CEO Satya Nadella है, हेडक्वार्टर्स यूनाइटेड स्टेट्स में है। The International Hockey Federation appointed Saif Ahmed as its acting president following the resignation of Narendra Batra. Saif Ahmed belongs to which country? Narendra Batra के इस्तीफे के बाद अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ ने सैफ अहमद को अपना कार्यवाहक अध्यक्ष नियुक्त किया है। सैफ अहमद किस देश के हैं? ऑप्शंस आपके सामने, सही आंसर ऑप्शन बी इजिप्ट। जानेगा इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन ने इजिप्ट के सैफ अहमद को अपना एक्टिंग प्रेसिडेंट नियुक्त किया है, क्योंकि जो इसके प्रेसिडेंट रहे नरेंद्र बत्रा, इन्होंने इस पोस्ट से रेजिग्नेशन दे दिया था। और इसी पोस्ट के साथ साथ इन्होंने जो नरेंद्र बत्रा है इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन के चीफ के रूप में भी इस्तीफा दे चुके हैं। तो दोनों यहाँ पर एफआईएच के प्रेसिडेंट भी रहे ये और इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन के भी चीफ भी रहे हैं Narendra Batra. Name the India's first passenger drone recently unveiled by the PM Narendra Modi. Bharat के पहले यात्री ड्रोन का नाम बताइए जिसका हाल ही में पीएम नरेंद्र मोदी ने अनावरण किया है। ऑप्शंस आपके सामने है, सही आंसर ऑप्शन बी है वरुण। तो देखिए, प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने इंडिया का फर्स्ट पैसेंजर ड्रोन जिसका नाम वरुण है इसको अनवील किया है, अनावरण किया है। इसकी रेंज 25 किलोमीटर्स तक की है और ये 130 केजी का पेलोड कैरी कर सकता है। इसकी जो फ्लाइट टाइम फ्लाइट टाइम है वो 35 से 33 मिनट का है। इसको डिज़ाइन एंड डेवलप किया है सागर डिफेंस इंजीनियरिंग स्टार्टअप ने। चलिए आज जो प्रीवियस असाइनमेंट क्वेश्चंस हैं उनके आंसर देखेंगे। International Rock Day is celebrated on thirteenth July. Skill India Mission completed seven years on fifteenth July 2022। Adi Krithigai festival is dedicated to Lord Muruga या फिर Subramanya. From first to fifteenth July 2022। Deendayal Antyodaya Yojana, National Rural Livelihood Mission of Ministry of Rural Development organised Udyamita Pakhwada. Under One Nation One Gas Grid, 33,500 kilometers natural gas pipeline network has been authorized across the country. Indian Air Force has successfully test fired Spider Air Defense System in May 2022. It is a surface to air missile system. और आप में से कई एस्पिरेंट्स ने बिल्कुल सही आंसर दिया है। इसी तरह से आप पार्टिसिपेट करते रहिए।
आज के असाइनमेंट क्वेश्चंस देखेंगे। अच्छा, एक चीज़ है, अब कई बच्चे हमारे करंट अफेयर्स का PDF कोर्स ले ले रहे हैं और वीडियोस देखना छोड़ दे रहे हैं, क्योंकि PDF उनको सुबह मिल जाती है तो PDF से पढ़कर वो सोचते हैं कि ठीक है। तो हो सकता है ऐसा सबके लिए कार्य भी करे, लेकिन अगर आप सीखना चाहते हैं, सही में करंट अफेयर्स समझना चाहते हैं, तो वीडियोज़ आपके लिए महत्वपूर्ण रहती है। आपने देखा भी होगा कई बार मैं कोशिश करता हूँ आपको कुछ सिंपल लैंग्वेज में समझाने की, या फिर ये बताता हूँ कि ये आपके लिए कैसे महत्वपूर्ण है, या ये हाल ही के एग्जाम में पूछा गया है, इससे संबंधित क्वेश्चन पूछा गया है। तो ये छोटे-छोटे इनपुट्स होते हैं, ये आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होते हैं। तो यदि आपने PDF कोर्स हमारा लिया हुआ है तो आप करंट अफेयर्स वीडियोज़ देखना मत छोड़िए, इसको भी आप ज़रूर देखिए। अगर आप दोनों चीज़ें देखेंगे, वीडियो भी देख रहे हैं फिर PDF से पढ़ रहे हैं, तो बिल्कुल बहुत ज़्यादा आपको बेनिफिट होगा। और कई ऐसे भी हैं जिन्होंने PDF कोर्स नहीं लिया है, वो केवल अपने वीडियोस देखकर ही अच्छा कर रहे हैं, तो ऐसे भी हैं, ठीक है। तो वीडियोस आप बिल्कुल बिल्कुल देखिए, ऐसा नहीं है कि PDF कोर्स ले लिया तो आप वीडियो देखना छोड़ दें। तो मेरी ये जेन्युइन रिक्वेस्ट है आपसे, वीडियो आप ज़रूर देखा कीजिए, तभी आप अच्छे से सीख पाएंगे। आज के असाइनमेंट क्वेश्चन देखेंगे। What is the theme for World Brain Day July twenty July twenty two? Where is the Kanakamahali Buddhist site located? India's first and world's 10th unique EMM negative blood group found in which state? In the last 3 years, 2019 to 2021, how many entities were recognized as startups? Bonalu is a month-long Hindu folk festival of which state dedicated to Kali, the Hindu goddess of destruction? Central Board of Direct Taxes observed the 163rd anniversary of Income Tax Day on July dash 2022. तो इन छह क्वेश्चंस के आंसर आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। यदि आपको एक क्वेश्चन का आंसर भी आता है तो वो भी आप हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। साथ ही करंट अफेयर्स फंडा को आप टेलीग्राम पर भी ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर रेगुलर वीडियो अपडेट्स और करंट क्विजेस हम आप सभी के लिए डालते रहते हैं। साथ ही डिस्कशन ग्रुप में आप किसी भी क्वेश्चन का सोल्यूशन पा सकते हैं। दोस्तों, यहाँ पर हमारे करंट अफेयर्स की प्लेलिस्ट दी गई है, इसको आप जरूर देखें। अपने दोस्तों के साथ, फेलो एस्पिरेंट्स के साथ हमारे करंट अफेयर्स को शेयर जरूर करें। आज का ये सेशन आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। Thank you guys.